अरे घास री रोटी ही जद बन बिलावड़ो ले भाग्यो, नानो सो अमरियो चीख पड़्यो, राणा रो सोयो दुख जाग्यो। हूँ लड़्यो घणो हूँ सयो घणो, मेवाड़ी मान बचावण ने हूँ पाछे ने राखी रण में बेरिया री खात खिंडावण ने। जद याद करूँ हल्दी घाटी ने नैणा में रक्त उतर आवे, सुख दुख रो साथी चेतकड़ो सुती सी हूक जगा जावे। पण आज बिलख तो देखो हूँ जद राजकुंवर ने रोटी ने, तो छात्र धर्म ने भूलू हूँ भूलू ही दावण चोटी ने। मेला में छप्पन भोग जगह मनवार बिया करता कोनी, सोनेरी थाली नीलम रे बाजूटा बिना धरती कोनी। ए हाय जका करता पगलिया फूलारी कंवली सेजा पर, बे आज रुले भूखा तिशा हिदावणे सूरज रा टाबर। आ सोच हुई दो टुक तड़क राणा री भीम बजर छाती आंख्या में आंसू भर बोलिया, लिखूं अकबर ने पोती पण लिखूं किया जद देखे हैं आडावल ऊंचो हियो लिया, चित्तौड़ खड़ियो है मगरा में विकराल भूत सी लिया छया, मैं झुकू किया है आण मने कुल रा केसरिया बाणारी, मैं बुझूं किया हूँ शेष लपट आजादी रे परवाना री। इसी के साथ वीर शिरोमणि महाराणा प्रताप के जन्म दिवस की आप सभी को हार्दिक शुभकामनाएं। आज का वीडियो मेवाड़ री आन बान शान और वीर वीर शिरोमणि महाराणा प्रताप न समर्पित है और आज मां का जन्मदिन पर आप आंगा पूरी तरीके से विस्तृत अध्ययन कराला। तो शुरू करा आज को वीडियो। महाराणा प्रताप सिसोदिया वंश का एक महान राजा था। हम सब जानते हैं कि मेवाड़ के सिसोदिया वंश में जन्म लेते हैं कौन? महाराणा प्रताप। इसी के साथ महाराणा प्रताप है ये मेवाड़ में कुल 25 वर्षों तक शासन करते हैं। कितने वर्षों तक? 25 वर्षों तक शासन करते हैं महाराणा प्रताप, हल्दी घाटी रा शेर। महाराणा प्रताप के पिता का नाम उदय सिंह, उनके पिता का नाम उदय सिंह और माता का नाम जयवंताबाई था। नेक्स्ट बात करें, इतिहास का एकमात्र राजा महाराणा प्रताप है। एकमात्र ऐसा राजा है महाराणा प्रताप जिनका जन्म है ये पंद्रह सौ सतानवे विक्रम संवत को हुआ था और मृत्यु है ये पंद्रह सौ सतानवे ईस्वी को हुई थी। ये काफी बार पूछा गया है और ये हमारे वीर शिरोमणि महाराणा प्रताप के जीवन पर आधारित एक मुख्य तथ्य है कि इनका जन्म पंद्रह सौ सतानवे विक्रम संवत और मृत्यु है ये पंद्रह सौ सतानवे ईस्वी को हुई थी। महाराणा प्रताप का जन्म बादल महल, कौन से महल में? बादल महल में। और ये कहाँ पड़ता है? कटारगढ़ दुर्ग। कटारगढ़ दुर्ग वर्तमान कुंभलगढ़ में स्थित है और कटारगढ़ ये दुर्ग है, ये कटारगढ़ कुंभलगढ़ दुर्ग में स्थित है और इनका जन्म है ये 9 मई 1540 ईस्वी को हुआ था। नेक्स्ट बात करें ज्येष्ठ शुक्ल तृतीया को मई हिंदी मासिक कैलेंडर के अनुसार ज्येष्ठ शुक्ल तृतीया को इनका जन्म होता है और विक्रम संवत की बात करें तो पंद्रह सौ सतानवे को इनका जन्म हुआ था। नेक्स्ट बात करें महाराणा प्रताप के बारे में तो इनके बचपन का नाम कीका था। कीका इनके बचपन का नाम था। और कीका किसे कहा जाता है? भीलों के छोटे बालक को कीका कहा जाता है। जो भील लोग होते हैं उन क्षेत्र में भीलों के जो छोटे बच्चे होते हैं उनको कीका के नाम से पुकारा जाता है। जी हाँ, आपा टाबर के वहाँ, छोरा के वहाँ। महाराणा प्रताप को कर्नल जेम्स टोड ने मेवाड़ केसरी कहा था। किसने? कर्नल जेम्स टोड ने कहा था मेवाड़ केसरी। इसी के साथ महाराणा प्रताप को हल्दी घाटी का शेर भी कहते हैं। हल्दी घाटी का शेर कहा जाता है महाराणा प्रताप को। और कर्नल जेम्स टोड ने कहा था मेवाड़ का केसरी या फिर मेवाड़ केसरी। बचपन का नाम कीका और भीलों को जो छोटे बालक होते हैं उनको कीका कहा जाता है। नेक्स्ट बात करें, उदय सिंह ने अपनी रानी भटियानी, तो उदय सिंह की जो रानी थी भटियानी, नाम था उनका क्या? धीरबाई। धीरबाई के जो पुत्र थे या फिर उनके प्रभाव में आकर क्या किया कि जगमाल, जगमाल जो धीरबाई का पुत्र था उसको उत्तराधिकारी बना दिया। अब क्या होता है कि अखेराज सोनगरा ने जगमाल को गद्दी से हटाकर, ये जो जवंताबाई थी इनके भाई है अखेराज सोनगरा, और ये क्या करते हैं, जगमाल को गद्दी से हटाकर महाराणा प्रताप को शासक बनाया। नेक्स्ट बात करें तो इस अवसर पर जब महाराणा प्रताप को शासक बनाया गया तो इस अवसर पर पंडित कृष्णदास नामक एक ब्राह्मण, कौन थे? पंडित कृष्णदास नामक एक ब्राह्मण थे, जिन्होंने 28 फरवरी, कब? 28 फरवरी 1572 ईस्वी को 32 वर्ष की आयु में महाराणा प्रताप की कमर में राजकीय तलवार बांधकर, राजकीय तलवार बांधकर उदयपुर में राज तिलक किया। कहां पर किया? उदयपुर में राज तिलक किया। किसने किया? पंडित कृष्णदास नामक एक ब्राह्मण के द्वारा। नेक्स्ट बात करें तो मुख्य योगदान किनका रहा, तो वो अखेराज सोनगरा का रहा। आगे बात करें लेकिन विधिवत रूप से राज तिलक, विधिवत रूप से राज तिलक की बात करें तो वह राव चंद्रसेन की मौजूदगी में कुंभलगढ़ दुर्ग में हुआ। कहां पर हुआ? कुंभलगढ़ दुर्ग में। महाराणा प्रताप के बारे में नेक्स्ट अध्ययन करें तो महाराणा प्रताप उदय सिंह का पुत्र जगमाल, जो जगमाल था उसे हटाया गया था। वो नाराज होकर क्या करता है, अकबर की शरण में चला जाता है और अकबर क्या करता है, छोटी मोटी जागीर देकर उसे किसी प्रकार से संतुष्ट कर देता है। अकबर ने क्या किया, इन्हें सिरोही का कुछ भाग जागीर में दे दिया, लेकिन वहां के सरदारों ने इसका विरोध किया कि हम ये जो जगमाल है इनको अपना शासक नहीं मानेंगे। इसी के साथ बात करें नेक्स्ट, सिरोही के देवड़ा सुल्तान, कौन कौन से सुल्तान? सिरोही पर जो शासन करने वाले थे देवड़ा सुल्तान, उन्होंने क्या किया कि पंद्रह सौ तिरासी ईस्वी में, पंद्रह सौ तिरासी ईस्वी में एक युद्ध होता है जिसे दत्तानी का युद्ध कहते हैं। कौन सा युद्ध? दंतानी का युद्ध। इसमें क्या किया कि जगमाल को पराजित किया और जगमाल इस युद्ध में मारा गया। कौन से युद्ध में? दंतानी के युद्ध में। तो ये काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है यहाँ पर। इसी के साथ बात करें 1570 ईस्वी में अकबर अजमेर दरगाह पर जियारत करने आया था। कब आया था? 1570 ईस्वी में। कहाँ पर आया था? अजमेर आया था। कौन आया था? अकबर आया था। नेक्स्ट बात करें तब अकबर ने अजमेर में मैगजीन दुर्ग, मैगजीन दुर्ग, ये मैगजीन जो नाम है ये अंग्रेजों द्वारा दिया गया। वास्तव में इसे अकबर ने क्या बनाया था? अकबर का किला नाम दिया था और यहाँ पर एक किले का या फिर दुर्ग का निर्माण करवाया था। किसने? अकबर ने। नेक्स्ट बात करें राजस्थान में मुस्लिम पद्धति में बना एकमात्र जो किला है, राजस्थान में मुस्लिम पद्धति में बना हुआ एकमात्र किला है वो है मैगजीन का किला। कौन सा? मैगजीन का किला। मैगजीन दुर्ग को राजस्थान का शस्त्रागार क्या कहा जाता है? राजस्थान का शस्त्रागार या फिर अकबर का दौलत खाना खाना कहा जाता है। किसे? मैगजीन दुर्ग को। मैगजीन दुर्ग को राजस्थान का शस्त्रागार, अकबर का दौलत खाना। इसी के साथ बात करें तो राजस्थान आने वाला प्रथम अंग्रेज सर टॉमस रो कौन आए थे? सर टॉमस रो आए थे और मैगजीन के किले में इनकी मुलाकात हुई थी 1616 ईस्वी में। किनसे? जहांगीर से। जहांगीर से मुलाकात हुई थी किनकी? प्रथम अंग्रेज सर टॉमस रो कब आए थे? 1616 ईस्वी में। नेक्स्ट बात करें तो 1908 ईस्वी में, कब? 1908 ईस्वी के अंदर मैगजीन के किले को राजपूताना संग्रहालय में बदल दिया गया। कब बदला गया? 1908 में। और ये राजस्थान सरकार के द्वारा या फिर उस समय जो केंद्र में सरकार थी उसके तहत इसे राजपूताना संग्रहालय के रूप में बदल दिया गया। नेक्स्ट बात करें तो अकबर द्वारा आयोजित 1570 ईस्वी में, कब? 1570 ईस्वी की ये घटना है। क्या होता है कि नागौर दरबार में, कहां पर? नागौर दरबार में अधिकतर राजपूतों ने अधिकतर राजपूतों ने मुगलों की अधीनता स्वीकार कर ली। अकबर आया था नागौर दरबार में और यहाँ पर क्या होता है कि अकबर के दरबार में अधिकतर राजपूत इनकी अधीनता स्वीकार करते हैं, लेकिन मेवाड़ के महाराणा प्रताप ने अधीनता स्वीकार नहीं की। अकबर द्वारा महाराणा प्रताप से संधि हेतु चार संधि प्रस्ताव भेजे गए थे। कितने? चार संधि प्रस्ताव भेजे गए थे कि अकबर ने उन लोगों को भेजा गया कि ताकि अकबर के वो लोग हैं वो मेवाड़ के महाराणा को मनाए और अधीनता स्वीकार करने को कहे। नेक्स्ट बात करें तो वो चार जो संधि प्रस्तावक थे वो कौन थे? पहली बार आया था पंद्रह सौ बहत्तर ईस्वी में पंद्रह सौ बहत्तर बात करें तो यहाँ पर जलाल खान आया था। कौन आया था? जलाल खान एक नंबर पे आया था पंद्रह सौ बहत्तर ईस्वी में। फिर जून पंद्रह सौ तिहत्तर के अंदर, कब? जून पंद्रह सौ तिहत्तर के अंदर मिर्जा राजा मान सिंह आया था दूसरी बार। फिर कौन आया था? सितंबर पंद्रह सौ तिहत्तर में भगवंत दास। उसके बाद आया था दिसंबर पंद्रह सौ तिहत्तर के अंदर टोडरमल। तो इन चारों लोगों को संधि प्रस्तावक के रूप में अकबर के द्वारा भेजा गया, लेकिन फिर भी महाराणा प्रताप इन लोगों के कहने के बावजूद भी अधीनता स्वीकार नहीं करते। इसी के साथ बात करें तो कुछ विद्वानों के अनुसार महाराणा प्रताप ने मान सिंह का अपमान किया था। कुछ विद्वान हैं ये लिखते हैं कि महाराणा प्रताप हैं, इन्होंने मान सिंह का अपमान किया था, इसीलिए मान सिंह ने प्रताप के विरुद्ध अकबर को युद्ध हेतु आगे बढ़ने को कहा, जिसका परिणाम हल्दी घाटी हुआ था। यानी कहने का तात्पर्य ये है, कुछ विद्वान ऐसा मानते हैं कि ये जो युद्ध का कारण है ये मान सिंह का अपमान रहा था, लेकिन अमर वंशावली ये कहती है, अमर काव्य वंशावली में मान सिंह और महाराणा प्रताप की मुलाकात सौहार्दपूर्ण हुई थी, मतलब एक दूसरे के भाईचारे के तहत ये मुलाकात हुई थी, ऐसा कोई विवाद नहीं हुआ था। किसमें? अमर काव्य वंशावली में। नेक्स्ट बात करें तो अकबर ने हल्दीघाटी युद्ध की रचना मैगजीन दुर्ग में रची थी। जो हल्दीघाटी युद्ध हुआ था उसकी जो व्यू रचना थी वो मैगजीन दुर्ग में रची गई थी। इसी के साथ नेक्स्ट बात करें तो 18 जून पंद्रह सौ छिहत्तर ईस्वी में गोपीनाथ शर्मा का कहना है कि ये, ये जो युद्ध है हल्दीघाटी का ये 21 जून पंद्रह सौ छिहत्तर में हुआ था, लेकिन एनसीईआरटी और काफ़ी सारे विद्वानों का मानना है ये युद्ध 18 जून पंद्रह सौ छिहत्तर ईस्वी में हुआ था। और हल्दीघाटी का युद्ध और इसे कहा जाता है रक्त तलाई का युद्ध। कौन सा युद्ध कहा जाता है? रक्त तलाई का युद्ध। नेक्स्ट बात करें हल्दीघाटी का युद्ध मुगल सेनापति मिर्जा राजा मान सिंह, तो ये मुगलों के सेनापति थे कौन? मिर्जा राजा मान सिंह, जो कि आमेर के शासक थे और महाराणा प्रताप के बीच हुआ। बात करें हल्दीघाटी युद्ध के में अकबर की सेना का नेतृत्व, तो अकबर जो अपनी सेना लेकर आया था, वास्तविक तौर पर अकबर आया ही नहीं था, अकबर कभी नहीं आया था राजस्थान, लेकिन महाराणा प्रताप से लड़ने के लिए अकबर क्या करता था कि अपने सेनापति को या फिर सेना अध्यक्ष उनको भेजा करता था युद्धों के लिए। तो क्या की कि हल्दीघाटी के युद्ध में अकबर की सेना का नेतृत्व है आमेर के मिर्जा राजा मानसिंह ने किया। हल्दीघाटी के युद्ध में मानसिंह का मुस्लिम सेनापति कौन था? आसिफ खान। तो मानसिंह का जो मुस्लिम सेनापति था तो वो मानसिंह आसिफ खान था। नेक्स्ट बात करें मान सिंह ने मुगल सेना का नेतृत्व करते हुए मोलेला गांव, कौन सा गांव है ये? मोलेला गांव पड़ता है राजसमंद में। कहां पड़ता है? राजसमंद में। यहाँ पर पड़ाव डाला सेना का। नेक्स्ट बात करें महाराणा प्रताप के बारे में, तो महाराणा प्रताप ने युद्ध की योजना ही कुंभलगढ़ दुर्ग में बनाई। कौन से? कुंभलगढ़ दुर्ग में बनाई। साथ ही सेना में, सेना क्या करती है? लोह सिंह गांव, कौन सा? लोह सिंह गांव राजसमंद में है, जबकि जो मान सिंह थी उनकी सेना है वो मोलेला गांव राजसमंद में डेरा डालती है या फिर पड़ाव डालती है। लेकिन महाराणा प्रताप की जो सेना है ये लोह सिंह गांव राजसमंद में अपना पड़ाव डालती है। नेक्स्ट बात करें तो महाराणा प्रताप का शस्त्रागार, शस्त्रागार ये मायरा की गुफा उदयपुर था। कौन सा? मायरा की गुफा उदयपुर। ये काफी बार पूछा गया क्वेश्चन है, काफी इंपॉर्टेंट था इसलिए ऐड किया गया। नेक्स्ट बात करें हल्दी घाटी युद्ध के समय महाराणा प्रताप ने अपना मुख्य नियंत्रण केंद्र केलवाड़ा राजसमंद को बनाया था। हल्दीघाटी युद्ध का मुख्य जो केंद्र है महाराणा प्रताप ने ये केलवाड़ा राजसमंद को बनाया और सेना ने पड़ाव कहाँ पर डाला? लोहा सिंह गांव राजसमंद। और मिर्जा राजा मान सिंह की जो सेना थी उन्होंने पड़ाव कहाँ डाला? मोलेला गांव राजसमंद में। नेक्स्ट बात करें हल्दीघाटी युद्ध में महाराणा प्रताप की हरावल सेना, सेना के दो मुख्य अंग होते हैं। सेना मान लीजिए ये सेना खड़ी है यहाँ पर, इस तरफ महाराणा प्रताप की है और इस तरफ मिर्जा राजा मान सिंह की है। तो बात करें महाराणा प्रताप की जो सेना का अग्रभाग होता है वो हरावल कहलाता है और सेना का जो अंतिम छोर होता है वो चंदावल कहलाता है। क्या कहलाता है? चंदावल। हरावल भाग के नेतृत्व की बात करें तो महाराणा प्रताप की सेना का जो हरावल भाग था यानी सेना का अग्रिम भाग, उसका नेतृत्व है एकमात्र मुस्लिम सेनापति हकीम खां सूरी पठान ने किया था। तो मिर्जा राजा मान सिंह का जो सेनापति था वो आसिफ खान था। और यहाँ पर बात करें महाराणा प्रताप के सेनापति की तो ये सेनापति है हकीम खान सूरी। नेक्स्ट बात करें हकीम खान सूरी का मकबरा खमनोर राजस्थान में बना हुआ है। जब हकीम खान सूरी उस युद्ध में परास्त होते हैं, वीरगति को प्राप्त होते हैं, तो उनका जो मकबरा है वो खमनोर राजसमंद में बना हुआ है। हल्दीघाटी युद्ध में भील सेना, भीलों के चहिते थे कौन? महाराणा प्रताप। इसीलिए महाराणा प्रताप को कीका कहा जाता है, भीलों के छोटे बालक को कीका कहा जाता है। इसी वजह से क्या होता है कि भील महत्वपूर्ण योगदान देते हैं इस युद्ध में, हल्दीघाटी के युद्ध में। और भील जो सेना थी यानी चंदावल जो सेना थी उसका जो नेतृत्व है वो पुंजा के द्वारा किया गया। किन के द्वारा? पुंजा के द्वारा किया गया। काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये कि चंदावल सेना का नेतृत्व किसने किया था या फिर भील सेना का नेतृत्व हल्दीघाटी युद्ध में किसने किया था? वो पुंजा ने किया था। नेक्स्ट बात करें हल्दीघाटी युद्ध में बनास का युद्ध, जो हल्दीघाटी का युद्ध है ये बनास नदी के नजदीक या फिर उसके अफवाह क्षेत्र में लड़ा गया, इसलिए इसे बनास का युद्ध भी कहा जाता है। साथ ही इसे कहा जाता है हाथियों का युद्ध। कौन सा युद्ध कहा जाता है? हाथियों का युद्ध। कर्नल जेम्स टोड ने हल्दी घाटी को मेवाड़ की थर्मोपोली कहा है। कर्नल जेम्स टोड ने क्या कहा है? हल्दी घाटी को मेवाड़ की थर्मापोली। अब थर्मापोली की बात करें नेक्स्ट, हल्दी घाटी युद्ध को अबुल फजल, जो अकबर का मुख्य दरबारी इतिहासकार था, उसने खमनोर का युद्ध कहा है। क्या कहा है? अबुल फजल ने कहा है खमनोर का युद्ध। कर्नल जेम्स टोड ने कहा है मेवाड़ की थर्मापोली। बात करें बंदायूनी की, बंदायूनी क्या करता है कि इस युद्ध को अपनी आंखों देखा, अपने सापेक्ष रूप से देखता है। उस समय बंदायूनी इस युद्ध में मौजूद होता है। इसने इसे गोगुंदा का युद्ध कहा है। बंदायूनी ने गोगुंदा का युद्ध कहा है। कर्नल जेम्स टोड ने मेवाड़ की थर्मापोली कहा है। इसी के साथ अबुल फजल ने खमनोर का युद्ध कहा है। नेक्स्ट बात करें थर्मापोली। अब ये कर्नल जेम्स टोड ने मेवाड़ की थर्मापोली कहा है, तो थर्मापोली क्या है इसके बारे में अध्ययन करते हैं। थर्मापोली नामक एक मूल युद्ध फारसी सेनानायक फारसी सेनानायक ज़ेर्क्सेस कौन है? ज़ेर्क्सेस व यूनानी वीर सेनानायक लियोनिडास के मध्य हुआ था। कौन सा युद्ध? ये थर्मापोली का युद्ध। किनके मध्य? फारसी सेनानायक ज़ेर्क्सेस और यूनानी वीर सेनायक लियोनिडास के मध्य हुआ था। इसलिए कर्नल जेम्स टोड ने लिखा है, कर्नल जेम्स टोड ने लिखा है कि मेवाड़ में ऐसा कोई स्थल नहीं जहां थर्मोपोली जैसी भूमि ना हो और लियोनिडास जैसा कोई वीर ना हो। तो किसने कहा है? कर्नल जेम्स टोड ने। नेक्स्ट बात करें हल्दी घाटी के बारे में, तो हल्दी घाटी युद्ध में प्रसिद्ध इतिहासकार कौन? बंदायूनी मौजूद थे। हल्दी घाटी युद्ध का आंखों देखा वर्णन कौन करते हैं? बंदायूनी। बंदायूनी ने अपने ग्रंथ, कौन सा ग्रंथ है बंदायूनी का? मुंतखब उत तवारीख। कौन सा? मुंतखब उत तवारीख जो बंदायूनी का ग्रंथ है, उसमें क्या होता है कि युद्ध के बाद बंदायूनी ने अपनी दाढ़ी को राजपूतों के खून से रंगा था। किसने, किस ग्रंथ के अनुसार? मुंतखब उत तवारीख के अनुसार। और आंखों देखा वर्णन कौन करता है? बंदायूनी करता है। नेक्स्ट बात करें हल्दीघाटी युद्ध के शुरुआत में राजपूतों ने मुगल सेना को पीछे हटा दिया। यानी राजपूत इतने हावी होकर अटैक करते हैं, इतने भयंकर तरीके से अटैक करते हैं कि जो मुगल सेना थी उनके परछक्के उड़ा दिए, वो भागने को मजबूर हो गई। लेकिन रिजर्व सेना यानी सामने वाली सेना ने सेनापति मेहतर खान ने, कौन था एक सेनापति? मेहतर खान ने कहा कि अकबर आने की झूठी अफवाह फैला दी कि भाई अकबर अपनी सेना लेकर यहाँ पर आ रहा है, जिससे मुगल सेना ने वापस जोश आ गया और इस जोश ने मुगल सेना को विजय दिलाई। हालांकि लगभग इतिहासकारों का मानना है कि ये जो युद्ध है ये अनिर्णायक रहा था, इसमें ना तो अकबर विजय रहा ना ही महाराणा प्रताप विजय रहा। लेकिन सैन्य शक्ति के बारे में अध्ययन करें तो सैन्य शक्ति की तुलना की जाए तो यहाँ पर वीर शिरोमणि महाराणा प्रताप की विजय मानी जाती है, क्योंकि एक तरफ नाम मात्र सेना हो और एक तरफ हजारों या लाखों की सेना हो तो निश्चित ही ये जो युद्ध है ये अनिर्णायक रहा। यहाँ पर महाराणा प्रताप की नाम मात्र गिनी चुनी सेना और यहाँ पर लाखों सैनिक आए थे अकबर के। नेक्स्ट बात करें तो महाराणा प्रताप की सेना में कौन कौन थे? राम प्रसाद, गज प्रसाद, गजमुक्ता और लूणा हाथी थे। हाथियों का युद्ध इसलिए कहा जाता है क्योंकि इसमें काफी सारी हाथी है, ये युद्ध में भाग लेते हैं। राम प्रसाद, गज प्रसाद, गजमुक्ता, लूणा हाथी थे। हल्दीघाटी युद्ध में महाराणा प्रताप की प्रिय हाथी कौन था? प्रिय हाथी था राम प्रसाद, जिसे अकबर ने बाद में पीर प्रसाद नाम दिया था। क्या नाम दिया था? पीर प्रसाद। हल्दीघाटी युद्ध में मिर्जा राजा मान सिंह का जो हाथी था उसका नाम मर्दाना था। और बात करें अकबर के हाथी के नाम तो अकबर के हाथी का नाम हवाई है। क्या नाम था? हवाई नाम था। मिर्जा राजा मान सिंह का जो हाथी था वो मर्दाना था और महाराणा प्रताप का जो प्रिय हाथी था वो राम प्रसाद था। बाद में अकबर क्या करता है, इसको बंदी बना लेता है और कहाँ ले जाता है? दिल्ली ले जाता है। और दिल्ली में क्या करता है कि इसका नाम बदलकर पीर प्रसाद रख देता है। लेकिन ये हाथी कई दिनों तक कुछ नहीं खाता है, ना कुछ पीता है ना कुछ खाता है और लंबे अंतराल से भूख और प्यास से पीड़ित रहकर ये अपना प्राण त्याग देता है। आज का वीडियो यहीं समाप्त करते हैं। ये महाराणा प्रताप के विषय में पहला पार्ट होगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो एक शेयर ज़रूर करें और इसी के साथ आप चाहते हैं कि पार्ट सेकंड भी ऐड किया जाए तो आप कमेंट करके हमें ज़रूर बताएं। Thank you, have a nice day. आप सबको महाराणा प्रताप की वीर जयंती पर हार्दिक बधाई हो। इसी के साथ अगर वीडियो आपको काफ़ी प्रभावित करता है, मेरा ये जो एडिटिंग है आपको पसंद आता है तो एक शेयर ज़रूर करें। Thank you, have a nice day.